मेरे साथ बात करने के लिए ओम प्रकाश राजभर जी हैं। सर, किस तरह से आगे की तैयारी, अब तो एनडीए में आप शामिल भी हो गए हैं।
देखिए, आ, UTTAR PRADESH में जो 80 लोकसभा सीटें हैं, हम लोग UTTAR PRADESH से आते हैं, 80 की 80 लोकसभा सीट जीतेंगे। विपक्ष के पास कुछ बचा नहीं है। 14 से लेके 2023 तक देश में सरकार और देश के सरकार की योजनाएं माननीय नरेंद्र modi जी द्वारा जो गरीबों के लिए विकास की योजनाएं धरातल तक जा रही हैं। UTTAR PRADESH में 6 साल से माननीय yogi adityanath जी तमाम योजनाओं को और केंद्र की योजनाओं को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। विपक्ष क्या कर रहा है? खाली विरोध न बतिया रहा है, कोई काम तो है नहीं। कोई विरोध के अलावा कोई बात बता दीजिए जो ये लोग कर रहे हों। तो ये सिर्फ हताशा और निराशा मिलेगी इनको, कोई सीट मिलने वाली नहीं है।
ज्ञानवापी को लेकर आज सर्वे पर स्टे लगा दिया गया, इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, ये कोर्ट का मामला है, कोर्ट का फैसला जो आएगा दोनों पक्षों को मानना पड़ेगा।
जो विपक्ष है उसने इंडिया बना रखा है, तो किस तरह से वो आप देख रहे हैं उसको, कैसे bjp से लड़ेगी, एनडीए से लड़ेगी?
पहले पीडीए बना, पीडीए का विलय हो गया एनडीए में, अब उसके बाद तब वो लोग परेशान है कि अब क्या करें, तब ईस्ट इंडिया बना लिए हैं। <laughs> समझ रहे हैं ना? तो कुछ होना नहीं है, ये कुछ हो बना लें। एक सीट बता दीजिए कहाँ ये सब जीती हैं। हम अगर जिला बता दें, आजमगढ़, मऊ, बलिया, गोरखपुर, देवरिया, श्रावस्ती, बलरामपुर, गोंडा, फैजाबाद, सुल्तानपुर, अम्बेडकर नगर, जौनपुर, मिर्जापुर, सोनभद्र, चंदौली, गाजीपुर, बनारस, बस्ती, संत कबीर नगर, सिद्धार्थनगर, प्रतापगढ़, इलाहाबाद, एक सीट बता दे कोनो जीते। ले चली सहारनपुर, बागपत, शामली, मुजफ्फरनगर, एटा, इटावा, कन्नौज, कासगंज कहाँ जीती हैं? झांसी, बांदा, चित्रकूट, हमीरपुर, जालौन, उरई कहाँ जीती हैं ये सब? कौ सीट न मिली।
स्वामी प्रसाद मौर्य लगातार बयानबाजी कर रहे हैं, अभी बद्रीनाथ को लेकर भी उन्होंने काफ़ी बयानबाजी की है, तो इस पर
देखिए, 5 साल सत्ता में थे इधर, 4 बार सत्ता में थे बसपा के साथ, कभी उनका बयान नहीं आया। सत्ता से बाहर होने के बाद उनकी हताशा और निराशा दिख रही है और कहीं कुछ है नहीं।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। ओम प्रकाश राजभर थे, जिनका कहना है कि जो गठबंधन है वो सफल नहीं हो सकता, कहीं से भी वो जीत नहीं रहा है। कैमरा पर्सन अरविंद कुमार के साथ कफीलुर रहमान, Bharat Samachar, लखनऊ।